आपके स्किन पे एक्टम से जो कहते हैं दिखने लगेंगे आपको अपने स्किन पे लगेगा कि हाँ मैंने कुछ अच्छा दिया है इसे हलके लिए पूरे एरिया में लगा दिए और लगाज की तो रेमेडी है ना जो आप बस आख बंद करके कर लीजिए आपको फर्स टाइ ऐसे स्किन मेरी होती और वही स्किन आपको मिल जाएगी बस आपको ओनेस्टली से थौर्टफुली से और मेरी जो वीडियो में बता रही हूं स्टेपाइस्टेफ वैसे ही फॉलो करना है कुछ भी अपना दिमाग नहीं लगाना है लड़का लड़की जो भी है जिस भी ज्टेबर करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी इतना दावा मैं करती हूं और इतना ड्रस्त आपको मेरे पर हुनाज़े क्योंकि मैं विदाउंट मेक आपके पास आती हूं और आपके अपने स्किन को एक्स्पलोर करती हूं without any extra light, any makeup, except lipstick, जो मैं आपको बताती हूं कि बस इसके इलावा चेहरे पर कुछ भी नहीं लगाती हो और आपके सामने बैट चाहती हूं इसलिए करती हूं अपको पता चले की DIY का क्या रिजल्ट मिलता है चले बताती हूं आज की रेमेडी जो है मिल्क यानी की दूध फेशिल जो आप घर बैठे कर सकते हैं कैसे ठीक कर सकते हैं इस आली प्रॉब्लम को तो विदाव पेस्टिंग ताइम इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको क्या करना है अगर चान क्लीन बाव लेना है इसमें लेना है एक चम्मच बेसन जो होता है आपकी एज ऑफ साइंस पर बहुत अच्छे से ब्राइड करता है आपके स्किन पर बहुत अच्छे से जा कर कि आपकी स्किन को गोरापन लाता है निखारता है चहरे पर गंदगी मैल को हटा लेता है इसके बेटीर पीसं जे के छोगे हैं थान पोए और जोँ चौब आपने मिल्क है, पहले दोनों को अरॉझें कि अपर साथ ही, अटो साप्सक्षिंधी हैं. करने लिएकल को की माधी मिल दोनों कातार कर सामी को दिर्धियन्यक्य। तो आपको पता मिलें अट उयर्हेट और में बेषण गया है मैं में भीचा दूद्यान से फिर्गिशन गडरान सीट mm यह mistake आप नहीं करेंगे अगर आपको लगता है कि मेरे पास तो wild milk है और ऐसा तो है नहीं तो आपको ठंडा करके थोड़ा सा ले लेना है मगर कोसिस यही जारी रखिएगा कि आपको कच्छा दूद लेना इसे अच्छा result मिलता है इसमें lactic acids पाय जाते हैं चहरे पर जाकर कि आपके चहरे को काफी जादा ब्राइटिन करेंगे जब यह मिक्स हो रहा था ना मुझे पैक लग रहा था वक्स मैं लगा लूँ इतना अच्छा मतलब इसका result हम मुझे दिख रहा था यह देखे पैक तो बन चुका है इसमें नहीं हो पाएगा तो टेक्चिर मैंने देखे मैंने आपको दिखा देना इस तरीके के टेक्चिर में आपको एचीव कर लेना है हमारा जो पैक है बनके रिडी हो चुका है अब बारी है से अपनी इसकिन पर लगाने की तो लगाने से पहले आपको क्या करना है आपको अच् रिलक्सेशन लगता है ना आप अपने थकान बूल जाओ गया है त्रस्ट में आपके स्किन बोलेगी थाइन क्यों बहुत अच्छा रेमेडी तो थाही साथ ही साथ मुझे इससे एक चीज तो है कि मसाज होने से बहुत अच्छा लग रहा है आपको क्या करना है हलके हलके हाथ उसे मसाज करना है उस एरिया में ज्यादा लगाई जहां पर आपको लगता डाकनेस जादा जैसे मेरे फोरेड में बहुत अच्छा डाकनेस तो आपको यह तरीके से आपको लगा लेना है और अगर आपकी पास एक्स्ट्रा है तो आप नेक में भी लगाएंगे देखिए बैक फुल बॉडी के लिए स्कामाल किया जा सकता है और मैं आपको जहां तक दिखा सकती हूं वही तक में दिखाते हूं एर्स में लगा लीजे क्योंकि आपके स्किन से यह सारी चीज़े मैच होनी चाहिए हैंड में तो हैंड में भी आप लगा लगा लीजे बहुत को रहने देना है कि इतना 20 minutes guys 20 minutes से जादा ने रखना ना उसे कम रखना है कम मतला 15 रख सकते हैं मगर आपको 20-20 minutes ही रखना है चलिए । 20-25 minutes बोल सकते हैं । 30 minutes नहीं रखना है इससे क्रेक्स पढ़ने की chances रहते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम इतने minutes के बाद 20 minutes के बाद और 2 minutes का क्या और क्या क्या कर आ है आपको अच्छी से massage कर लेना है ताकि हमारे जो आपको पैक है अच्छे से मिक्स हो जाए ये देखिए मैं कैसे मसाज करें इसम्प्लि आपको वैसे हलकल के हाथों से सब्सक्राइब तयादी महींडे 20 मिनिट हो गए थे ओर और अपने सकी सब्सक्राइब थाया है आपको कया सकते है इतने अच्छा को ड्राइ करना है तो आपके सामने रजल्ट है वाइट रावल में दिखा जी ताकि आपको यह ना लगे कि मैंने कोई एक्ट्रा कुछ कर रखा है इस तरीके से देख सकते हैं मैं अपने स्किन को प्रॉपर वाश किया है एंड वाश करने के बाद कर रजल्ट इतना अच्छा हाथों में ऐसे लेना है और हलके हाथों से क्या कर लेना है मसाज कर लेना है इसे क्या होगा आपके स्किन को जो भी मिला है वो लॉक हो जाएगा वो बहुत अच्छा से सेट हो जाएगा अपने स्किन को मॉस्चर मिल जाएगा क्योंकि जो चावल काट होता आपकी स्किन को द्राइ बाइजम के लिए एक चैनल नार्मल स्किन है या फिर आप संसिटिव चीन या फिर आप वाले तब हम उस्ट्राइजर लगाना जरूरी है क्योंकि हर pack के बाद moisturizer लगाने से skin और better होती है इसके बाद आप अच्छी से नीन ले रात में कर सकते हैं morning में कर सकते हैं जब भी आपको लगे कि हाँ मेरे skin पर अभी देने का मन है weekend है या फिर आपको लगे कि अभी रात हो रही ही तो मैं ख्यार नहीं दे सकते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है किसी time भी आप कर सकते है लड़का हो या लड़की हो दोनों कर सकते हैं 15 years से एवव हैं तो भी कर सकते हैं तब ही कर सकते हैं 20, 30, 40, 50, 60 जो भी एज में आप आरे हैं आप definitely कर सकते हैं इतना अच्छा result मिलेगा कि आप अपने आपको पहचान नहीं पाईएगा त्रस्ट मी गाइस इससे आपके skin से जितने गंदे जितने भी दाग धबे गंदगी मयल है चले जाएगे और आपकी skin 10 times better दिखेगी त्रस्ट मी गाइस ऐसे कुछ नहीं कह सकती हूँ एक बार आप करके देखेए शादी पाटी या कोई special occasion है या फिर आपके college में कोई party है या फिर आपके घर में कुछ get together है kitty party है तो आपको इसका अस्तमाल करना है एक बार में reserve लेगा नहाने से दो मिनट पहले जाए पैक लगा लीचे अच्छे से skin को clean करिए उसके बाद आप आपके skin और आप से लोग आके पूछने वाले हैं आपने skin पर कौन सा facial करा रहा है आपको बस यही कहना है कि कोई facial नहीं कराया है बस DIY कास्तमाल इस तरीके से किया है वीडियो अच्छ लगी है तो क्या करना है आपको उन लोगों को share जरूर कर लीजिए जितको इनकी जरूर कोई भी कोश्चन ऐसे उठ रहे हैं जो कि मुझे बात करना चाहिए दीदी से तो आप अप कमेंट के तुरू पूछ सकते हैं मैं इंस्टेंट में रिप्लाइ देती हूँ चलिए फिर से मिलते एक नए वीडियो के साथ तो I hope you guys कि आप समझगें इसे कैसे कैसे प्रिपेर क कि आप नए रहे हैं मैं इसे कैसे कैसे तो आप सुछ से बादे बादे कैसे वीडियो के आप साथ देख झाल झाल